तो SUBSCRIBE करिए हमारे चैनल MD CLASSES को एंड क्लिक करिए बेल आइकॉन पे इंपॉर्टेंट एजुकेशनल वीडियोस देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel MD CLASSES में। देखिए दोस्तों, बात कर रहे हैं हम यहाँ पर यहाँ पर आपके साथ आरआरबी परीक्षा यानी कि रेलवे परीक्षा 2019 के बारे में, जो कि अभी आपका RRB JE का एग्जाम होने वाला है। उसके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये यहाँ पर आपके साथ डिस्कस किए जा रहे हैं जनरल साइंस के। जैसा कि आप लोगों को पता है कि जनरल साइंस से काफ़ी अधिक क्वेश्चन पूछे जाते हैं आरआरबी में। जब भी रेलवे की परीक्षा होती है वहाँ पर आपसे जनरल साइंस से काफ़ी अधिक क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आज हम बात कर रहे हैं भौतिक विज्ञान के और बहुत ही महत्वपूर्ण एक टॉपिक है light यानी कि प्रकाश, उसके बारे में हम आज टॉप टेन क्वेश्चन प्रकाश के चैप्टर से आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो को आप लास्ट तक देखिएगा, वीडियो को अंतिम तक देखते रहिएगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कर दिया करिए तथा अपने दोस्तों के बीच में इस, और अगर आप हमारे चैनल पर अभी नए हैं, अभी तक आपने हमारे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो चैनल को SUBSCRIBE जरूर कर लीजिए और बेल आइकॉन को प्रेस करना मत भूलिएगा। बेल आइकॉन प्रेस करते ही आपको हमारे चैनल पर आने वाली वीडियोज़ की NOTIFICATION लगातार मिलती रहेंगी। साथ ही साथ आप हमारे साथ फेसबुक पे, ट्विटर पे और इंस्टाग्राम पे हमें भी फॉलो कर सकते हैं। अगर आपने अभी तक हमें फॉलो नहीं किया है UNACADEMY पर तो UNACADEMY पर आपको लिंक नीचे मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में, UNACADEMY पर फॉलो कर लीजिए। देखिए स्टार्ट करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, एक तराशा हुआ हीरा किस वजह से चमकता है। एक तराशा हुआ हीरा जो होता है वो एक कट डायमंड जो होता है वो किस वजह से चमकता है। तो यहाँ पर आपके पास जो ऑप्शन है, ए ऑप्शन कह रहा है कठोरता की वजह से, दूसरा ऑप्शन कहता है आपसे उच्च अपवर्तनांक सूचकांक की वजह से, तीसरा कहता है हीरे द्वारा प्रकाश उत्सर्जन की वजह से, और चौथा ऑप्शन आपसे कह रहा है हीरे द्वारा प्रकाश के अवशोषण की वजह से। तो कौन सा ऑप्शन सही है ये आपको बताना है। देखिए आप लोगों को करना क्या है, आप लोगों को क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है, आपको कमेंट में आंसर बताना है। मैं आपको क्वेश्चन बताऊंगा, उसके बाद आपको पाँच मैं पाँच सेकंड रुकूंगा, उस बीच में आपको कमेंट करके इसका आंसर बता देना है। अगर जैसे पहले क्वेश्चन का मान लिया एक आंसर सही है, ए ऑप्शन आपका सही है, तो वन डॉट ए आप वहां पे कमेंट कर दिया करिएगा, जिससे कि आंसर आपका आपके सामने आ जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं ये सारे क्वेश्चन आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए। तो चलिए देखते हैं इसका सही आंसर क्या होने वाला है। तो इसका सही आंसर होने वाला है उच्च अपवर्तनांक सूचकांक की वजह से हीरा चमकता है। तराशा हुआ एक कट डायमंड जो होता है, कट डायमंड तराशा हुआ हीरा का मतलब क्या होता है कि जो मतलब काट के कट डायमंड है, यानी कि उसको एकदम फिट कर दिया गया। जैसे अगर अंगूठी बनानी है, उसकी रिंग बनाना है, तो उसको उसके अकॉर्डिंग एकदम फिट कर दिया गया है, कट डायमंड उसी को बोलते हैं। तो इसका देखिए एक्सप्लेनेशन कुछ है, तो इसका एक्सप्लेनेशन जो है वो देखिए यहाँ पर हिंदी में दिया गया है, मैं हिंदी इंग्लिश में भी बोल देता हूँ। Diamonds have a high reflective index, ठीक है, 2.42 compare to about 1.5 for glass. The diamond of high reflected on an air other content interface is related to the reflective index charge on the Interference and the larger and the larger the reflective index charge change, ठीक है, the more light is reflected. ये आपका जो है, आपका एक्सप्लेनेशन है, हो गया इस क्वेश्चन का। अगर देखिए आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को आप लाइक जरूर कर दिया करिए और अपने दोस्तों के बीच में आपके पास जो भी व्हाट्सएप ग्रुप हैं इन सब में आप शेयर जरूर कर दिया करिए वीडियो को। देखिए दूसरा क्वेश्चन क्या कहता है, दूसरा क्वेश्चन कहता है बटर पेपर ऑब्जेक्ट का एक उदाहरण है। देखिए butter paper is an example of किस प्रकार के ऑब्जेक्ट का उदाहरण है बटर पेपर। ये आपसे क्वेश्चन में पूछ रहा है कि बटर पेपर किस प्रकार के ऑब्जेक्ट का उदाहरण है। ए ऑप्शन आपसे कह रहा है पारदर्शक ट्रांसपेरेंट ऑब्जेक्ट का उदाहरण है। बी ऑप्शन आपसे कह रहा है पारदर्शी यानी ट्रांसलूसेंट का उदाहरण है। सी ऑप्शन कह रहा है अपारदर्शी। डी ऑप्शन कह रहा है प्रकाशमान। ठीक है, तो इसका सही आंसर क्या है आप जल्दी से कमेंट करके बता दीजिए इसका सही आंसर है क्या। देखिए दोस्तों आपको मैंने टाइम दिया हुआ है इतना करने का, आप यहाँ पर कमेंट करके बता सकते हैं। जिन लोगों को हिंदी से प्रॉब्लम है उनके लिए यहाँ पर इंग्लिश में भी क्वेश्चन दिया गया है। देखिए यहाँ पर इंग्लिश में भी क्वेश्चन दिया गया है जिन लोगों को हिंदी में प्रॉब्लम है उनके लिए। ठीक है, तो इंग्लिश और हिंदी दोनों आपको बाइलैंग्वेज यहाँ पर प्रोवाइड कराया जा रहा है। इसका जो सही आंसर है ये है ट्रांसलूसेंट यानी कि पारदर्शी। ठीक है, तो यहाँ पर बटर पेपर एक पारदर्शी ऑब्जेक्ट का उदाहरण है। तो देखिए बटर पेपर एक पार पारभासी वस्तु है क्योंकि यह प्रकाश को आंशिक रूप से इसके माध्यम से प्रका-, पारित करने की अनुमति देता है। देखिए दोस्तों होता क्या है कि आप अभी कोई पेपर होता है, जैसे कि आप मान लीजिए कि पेपर होता है उस पर अगर आपने पराठा वगैरह रख दिया है तो उसको उठा के देखेंगे ना तो वो एक मतलब पूर्ण रूप से पारदर्शी नहीं होता है, लेकिन वो उस तरीके का हो जाता है, ऐसा हो जाता है कि आर पार कुछ ना कुछ दिखाई देने लगता है। उसी चीज़ की यहाँ पर क्वेश्चन में बात कर रहा है। अगला तीसरा क्वेश्चन कहता है एक कांपता हुआ शरीर, एक कांपता हुआ शरीर, a vibrating body, a vibrating body क्या करता है? हमेशा ध्वनि उत्पन्न करता है। ए ऑप्शन में आपसे क्या कह रहा है, will always produce sound. B कहता है कंपन का आयाम कम होने पर ध्वनि उत्पन्न कर भी सकता है और नहीं भी कर सकता है। ठीक है, ये चीज़ आपसे कह रहा है एम्पलीट्यूड से रिलेट करके। सी ऑप्शन आपसे कहता है, है कि ध्वनि उत्पन्न करेगा जो आवृत्ति पर निर्भर करता है, will produce sound which depends on upon frequency. और डी ऑप्शन आपसे कह रहा है नन ऑफ दीज, यानी कि इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर कौन सा है आपको कमेंट करके जल्दी से कमेंट में बता देना है। जो भी ऑप्शन सही हो आप क्वेश्चन नंबर लिखेंगे और उसके पीछे डॉट लगा करके आंसर का जो भी ऑप्शन हो उस ऑप्शन के बारे में लिख देंगे। जैसे कि आपका थ्री का सी सही है तो थ्री डॉट सी वहां पर जाकर के आप कमेंट कर दीजिए। जल्दी से आप लोग कमेंट करके इसका आंसर बता दीजिए।
इसका इसका सही आंसर है आपके सामने आ चुका है। देखिए, ध्वनि उत्पन्न करेगा जो कि आवृत्ति पर निर्भर करेगा। देखिए, आप जब सर्दी में नहाते हैं, ठंडक में आप जब नहा लेते हैं तो दांतों के जब बच्चे होते हैं उनको ठंडक में नहला दीजिए तो दांतों के कटकटाने की आवाज़ आती है, उनका दांत दांत से आवाज़ आती है, दांत लड़ते हैं आपस में, ठीक है, ऊपर नीचे के। तो वो चीज़ें यहाँ पर वही चीज़ें पूछ रहा है, बेसिक वही सारी चीज़ें हैं जो कि ध्वनि उत्पन्न करेगा, जो कि आवृत्ति पर निर्भर करता है। देखिए, जल्दी जल्दी जब आप जबड़ा कांपता है, जल्दी जल्दी जब जबड़ा कांपेगा तो उसका जल्दी जल्दी लड़ेगा दांत एक दूसरे में, तो आवाज़ जल्दी जल्दी आएगी, ज़्यादा आएगी, ठीक है। तो वही चीज़ें इस क्वेश्चन में आपसे कह रहा है। एक कंपन, यहाँ पर देखिए एक्सप्लेनेशन भी है, एक कंपन शरीर ध्वनि उत्पन्न करेगा जो आवृत्ति पर निर्भर कर, निर्भर है। लगभग 20 कंपन प्रति सेकंड 20 हर्ट्ज से कम आवृत्तियों की आवाज़ का पता मानव कान को नहीं लगाया जा सकता, ठीक है। ऐसी ध्वनियों को अश्रव्य ध्वनि कहा जाता है, यानी कि 20 हर्ट्ज तक अगर आवृत्ति है तो वो हमें पता नहीं चलेगा, ठीक है। और हमारी श्रवण शक्ति होती क्या है, ये होती है 20 किलो हर्ट्ज से 20,000 तक, ठीक है। चौथा क्वेश्चन क्या कह रहा है, इसके बारे में भी देख लेते हैं। महासागरों की गहराई की गणना के लिए जहाजों में प्रयुक्त विशेष तकनीकी कौन सी है, यानी कि the special technique used in ships to calculate the depth of the ocean beds is. ये ए ऑप्शन आपसे कह रहा है लेजर, बी आपसे कहता है सोनार, सी कहता है सोनिक बूम यानी कि ध्वनि बूम, और डी आपसे कहता है प्रतिध्वनि, ठीक है, रिवाइब्रेशन, प्रतिध्वनि यानी कि रिवाइब्रेशन। इसका सही आंसर क्या है, जल्दी से आप लोग कमेंट करके बताइए। ये सारे क्वेश्चन जो आपसे कराए जा रहे हैं बहुत ही अच्छे क्वेश्चन हैं, और प्रकाश जो कि physics का बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है प्रकाश, ये आपके एग्जाम में काफ़ी अच्छा रोल प्ले करने वाला है, ठीक है। तो ये सारे क्वेश्चन आप यहाँ पर कमेंट करते रहिए। इसका सही आंसर है सोनार, सोनार इसका सही आंसर है जो कि आपसे ऑप्शन बी में कहा गया है सोनार, ठीक। देखिए पांचवा क्वेश्चन आपके सामने आता है आज का पांचवा क्वेश्चन, मिराज का कारण क्या है। मिराज, देखिए ये जो मिराज वो उसके बारे में बात कर रहा है, जो रेगिस्तान में क्या होता है कि मृग मरीचिका बोलते हैं शायद उसको, मृग मरीचिका इसी टाइप से कुछ बोलते हैं, उसके बारे में ये बात कर रहा है। जैसे कि पानी तो होता नहीं है, लेकिन धूप की वजह से कहीं-कहीं मतलब रेत की, रेत इतना चमकता है कि उसको लगता है, आपको दूर से देखने में लगता है कि पानी है। आप वहाँ पे जाएंगे आपको पता चलेगा यहाँ पे पानी नहीं है, और दूर पे और जा करके देखेंगे वहाँ से और दूर दिखाई देगा कि पानी लग रहा है वहाँ पे है। तो उसी चीज़ के बारे में प्रकाश पूछ रहा है यहाँ पर, the reason of mirage is, mirage का कारण क्या है। ए ऑप्शन आपसे कह रहा है प्रकाश का हस्तक्षेप, इंटरफेरेंस ऑफ light, और बी ऑप्शन आपसे कह रहा है प्रकाश का विवर्तन, डिफ्रैक्शन ऑफ light, सी आपसे ऑप्शन आपसे कह रहा है प्रकाश का ध्रुवीकरण, पोलराइजेशन ऑफ light, और डी ऑप्शन आपसे कह रहा है प्रकाश का कुल आंतरिक प्रतिबिंब, टोटल internal reflection of light. देखिए इस जो आंतरिक प्रतिबिंब लिखा हुआ है ये होगा पूर्ण आंतरिक परावर्तन, प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन, ये होगा डी ऑप्शन में। तो इसका सही आंसर क्या है जल्दी से आप लोग कमेंट करके बता दीजिए। देखिए ये सारे क्वेश्चन बहुत बेसिक क्वेश्चन है और ऐसे ही क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। तो इसके लिए आप ऐसे ही क्वेश्चन की प्रैक्टिस करते रहिए। साथ ही साथ आपको और भी जो भी डाउट हो, कोई भी क्वेरी हो आप तो कमेंट करके बता दिया करिए, आपकी क्वेरी को जरूर सॉल्व किया जाएगा, ठीक है। इसका देखिए सही आंसर क्या है आपके सामने आ चुका है, प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन। देखिए जब क्या, क्या होता है कि प्रकाश आता है और रिफ्लेक्ट होकर के ऊपर चला जाता है, लाइट जो आती है रिफ्लेक्ट होकर के ऊपर जाती है, तो इसी वजह से वहां पर इतना मतलब चमक इतनी अधिक होती है कि दूर से देखने पर लगता है कि यहाँ पर पानी है, यहाँ पर जल है, ठीक। तो इसी वजह से लगता है कि जल है यहाँ पर। अब यहाँ पर देखिए एक्सप्लेनेशन भी दिया गया है, ठीक। ये ऑप्टिकल इल्यूजन होता है, ये बात भी यहाँ पर कही गई है कि यहाँ भ्रम होता है, एक प्रकार का भ्रम होता है कि वहाँ पर लगता है पानी है लेकिन है होता नहीं है दरअसल। The reason of mirage is total internal reflection of light, ठीक। यहाँ पर ये सारी चीज़ें कही गई हैं। और होता ये मैक्सिमम ऐसी जगहों पे है, होता है एक मैक्सिमम ऐसी जगहों पे है जहां पर मौसम बहुत ज़्यादा गर्म होता है। याद रखिएगा, ध्यान रखने वाली बात यह है कि जहां पर मौसम बहुत ज़्यादा गर्म होता है, बहुत ज़्यादा धूप होती है, ऐसे ही जगहों पर ये होता है मिराज, ठीक है। छठवां क्वेश्चन आपसे कह रहा है प्रकाश का रंग किसके द्वारा निर्धारित किया जाता है? The colour of light is determined by its, किस चीज के द्वारा निर्धारित किया जाता है प्रकाश का रंग? ए ऑप्शन आपसे कहता है एम्पलीट्यूड यानी कि आयाम, बी आपसे कहता है वेवलेंथ यानी कि तरंग दैर्ध्य, सी कहता है इंटेंसिटी यानी तीव्रता, और डी कहता है वेलोसिटी यानी कि वेग। किस चीज के द्वारा प्रकाश का रंग निर्धारित किया जाता है, डिटरमाइन किसके द्वारा किया जाता है प्रकाश का कलर? इसका सही आंसर आप लोग कमेंट करके बताइए। देखिए आप लोगों को 10 के 10 क्वेश्चन का कमेंट करके आंसर बताते रहना है। अभी लोग करते क्या है कि एक क्वेश्चन का आंसर कमेंट करके आप बताएंगे, उसके बाद नहीं बताएंगे। देखिए आपका उसमें कमेंट करने से मेरा कोई लाभ होने वाला नहीं है। आप वीडियो को लाइक करने के लिए मैं कहता हूं, तो आप लोग जब वीडियो को लाइक करते हो तो हमें प्रोत्साहन मिलता है और अच्छा वीडियो बनाने के लिए और अच्छा कंटेंट लाने के लिए प्रोत्साहन मिलता है, ठीक है। इसलिए हम वीडियो को लाइक करने के लिए आपसे बोलते हैं, बाकी और कोई बात नहीं होती है। आपके वीडियो को लाइक करने से हमें उसका एक पैसे का लाभ नहीं होता है, केवल हम हमें प्रोत्साहन मिलता है आप लोगों से कि हम बराबर वीडियो आप लोगों के लिए बनाते रहें और अच्छे से अच्छे कंटेंट आप लोगों के लिए लाते रहें। और कमेंट जब आप करने के लिए हम आपसे कहते हैं तो कमेंट करने का यही मतलब होता है कि आप प्रैक्टिस करते रहेंगे, इससे आप प्रैक्टिस में हमेशा लगे रहेंगे, आपका हाथ चलता रहेगा, आपका दिमाग खुला रहेगा, आप केवल वीडियो देखेंगे और निकल जाएंगे, ऐसा नहीं होने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पर सिर्फ क्वेश्चन आपके लिए आ रहे हैं और किसी के लिए नहीं आ रहे हैं। देखिए प्रकाश का रंग जो निर्धारित होता है वो निर्धारित होता है वेवलेंथ से, ठीक। यहाँ पर बी ऑप्शन में जो कहा गया है वेवलेंथ बिल्कुल सही आंसर है। देखिए सातवां क्वेश्चन क्या है, ये देखिए यहाँ पर यहाँ वेवलेंथ के बारे में बताया गया है, जो जो सारी चीज़ें हैं उसका डिस्क्रिप्शन वगैरह, तो इसको आप देख सकते हैं, वीडियो को रोकिए और देख सकते हैं। Wavelength is the distance between two points of the wave in the same phase, ठीक। जैसे तरंगे चलती कैसे हैं, इसी प्रकार से चलती हैं। तो वेवलेंथ होती क्या है, ये होती है वेवलेंथ, ठीक है, ये होती है वेवलेंथ, इसको लेमडा से डिनोट करते हैं, लेमडा से डिनोट करते हैं, ये होती है वेवलेंथ आपकी। इसी चीज़ की बात ये यहाँ पर कर रहा है। तो चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन में। सातवां क्वेश्चन क्या कह रहा है, देखिए अल्ट्रासोनिक, अल्ट्रासोनिक ध्वनि तरंगों की आवृत्ति कितनी होती है, ये चीज़ आपसे पूछ रहा है। अल्ट्रासोनिक और sound waves of frequency, ultrasonic ध्वनि तरंगों की आवृत्ति कितनी होती है। ए ऑप्शन आपसे कहता है बीस हज़ार हर्ट्ज से अधिक, B greater than twenty thousand hertz. B option आपसे कहता है दस हज़ार हर्ट्ज से कम, less than ten thousand hertz, दस हज़ार एक हज़ार हर्ट्ज के बराबर, equal to thousand hertz. None of these, यानी कि इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर क्या है जल्दी से आप लोग कमेंट करके बताइए। देखिए वीडियो को आप लोग लगातार देखते रहेंगे तो आपको निश्चित रूप से कहें आपको लाभ ही मिलने वाला है, आपको हानि नहीं होगी वीडियो देखने से, ठीक है। ये सारी वीडियो देखने से आपको हानि नहीं होगी क्योंकि टू द पॉइंट एकदम क्वेश्चन आपसे कराए जा रहे हैं, बहुत ज़्यादा इधर उधर की चीज़ें आपसे नहीं कराई जा रही हैं कि आप ये भी देख लीजिए वो भी देख लीजिए, जो एग्जाम में पूछे जाते हैं वही चीज़ें आपसे सिर्फ यहाँ पर कराई जा रही हैं और कुछ इधर उधर की चीज़ें नहीं कराई जा रही हैं। देखिए अल्ट्रासोनिक ध्वनि तरंगों की आवृत्ति कितनी होती है, ए ऑप्शन में आपसे जो कहा गया है, ए ऑप्शन जो कह रहा है greater than twenty, twenty thousand hertz, ये बिल्कुल सही आंसर है, ये आपका आपके सामने है। देखिए यहाँ पर हिंदी और इंग्लिश दोनों में आपको प्रोवाइड करा दिया गया सॉल्यूशन। अल्ट्रासोनिक, अल्ट्रासोनिक्स बीस हजार हर्ट्ज से अधिक आवृत्ति की ध्वनि तरंगे हैं। आवृत्ति की रेंज 20 हर्ट्ज से बीस हजार हर्ट्ज आवृत्ति की मानव श्रव्य रेंज है, यानी कि आदमी सुनता कितना है, 20 हर्ट्ज से 20 किलो हर्ट्ज तक, यानी कि बीस हजार हर्ट्ज। 20 की, देखिए एक किलो को कितना बोलते हैं, एक किलो को बोलते हैं एक हज़ार, ठीक है, एक हज़ार बोलते हैं एक किलो को। तो इसलिए 20 हर्ट्ज से कितना होता है, ट्वेंटी के एच जेड, ठीक है। ये यहाँ इतनी ध्वनि मानव सुन सकता है, आदमी इतनी इतनी रेंज की ध्वनि को सुन सकता है। आठवां क्वेश्चन कह रहा है लेजर उत्पादन के लिए एक उपकरण है। Laser is a device for producing, laser किस चीज़ के उत्पादन के लिए एक उपकरण है? ए ऑप्शन आपसे कहता है सहज विकिरण, बी कहता है फैलाव विकिरण, सी ऑप्शन आपसे कहता है बिखरे हुए विकिरण और डी ऑप्शन आपसे कहता है उत्तेजित विकिरण। इसका सही जो भी आंसर है आप जल्दी से कमेंट करके बताइए, फिर मैं आपको आंसर दिखाता हूँ। आपके पास है पाँच सेकंड का टाइम, मैं आपको पाँच सेकंड का टाइम दे रहा हूँ।
इसका सही आंसर है उत्तेजित विकिरण यानी स्टिमुलेटेड रेडिएशन, ठीक है, स्टिमुलेटेड रेडिएशन इसका बिल्कुल सही आंसर है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये सारी चीज़ें भी बताई गई हैं, इसका जो भी एक्सप्लेनेशन है ये सारी चीज़ें आप वीडियो को रोक करके एक्सप्लेनेशन देख सकते हैं, ठीक है। और लेजर, लेजर का जो है फुल फॉर्म क्या होता है, ये सारी चीज़ें भी आपको ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। देखिए light amplification by stimulated emission of radiation इसका होता है पूरा full form, light amplification by stimulated emission of radiation. नौवां क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है, टेलीविज़न के रिमोट कंट्रोल में किस प्रकार की विद्युत चुंबकीय विकिरण का उपयोग किया जाता है? What type of electromagnetic radiation is used in the remote control of a television? किस प्रकार की जो विद्युत चुंबकीय विकिरण है उसका उपयोग किया जाता है टेलीविज़न के यानी कि टीवी के रिमोट में। ए ऑप्शन आपसे कहता है इंफ्रारेड, बी कहता है अल्ट्रावायलेट, सी कहता है विजिबल और डी कहता है नन ऑफ दीज, यानी कि इंफ्रारेड, पराबैंगनी, दर्शनीय या इनमें से कोई नहीं। तो किस प्रकार की किरणों का उपयोग किया जाता है, चुंबकीय विकिरण का उपयोग किया जाता है? जल्दी से आप लोग कमेंट करके इसका आंसर बता दीजिए, फिर मैं आपके सामने आंसर लेकर के आता हूँ। इसका सही आंसर इंफ्रारेड, जो टीवी के रिमोट में यूज किया जाता है वो किसका यूज किया जाता है? ये यूज किया जाता है इंफ्रारेड तरंगों का, ठीक है, इंफ्रारेड विकिरण का यूज किया जाता है इसमें। देखिए एक टेलीविज़न के रिमोट कंट्रोल में इंफ्रारेड का उपयोग किया जाता है, ये सारी चीज़ें दी गई हैं, इसको आप देख सकते हैं, इन सारी चीज़ों को भी आप देख सकते हैं, ठीक है। देखिए दसवां क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है, आज का लास्ट क्वेश्चन है, इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है। ये कह रहा है चार घंटे के लिए सौ वाट का एक इलेक्ट्रिक बल्ब का उपयोग किया जाता है। चार घंटे के लिए सौ वाट का एक इलेक्ट्रिक बल्ब उपयोग किया जाता है। उपयोग की गई बिजली की ऊर्जा इकाई कितनी है, कितनी यूनिट, यानी कि यूनिट के बारे में पूछ रहा है। चार घंटे के लिए सौ वाट का एक इलेक्ट्रिक बल्ब है अगर जल रहा है तो कितनी यूनिट इलेक्ट्रिसिटी यूज होगी, ठीक है, ये सारी चीज़ें आपसे पूछ रहा है। ए ऑप्शन आपसे कह रहा है न्यूमेरिकल का क्वेश्चन है आपसे यहाँ पे पूछ लिया है, अगर आपको फॉर्मूला पता होगा तो जल्दी से जल्दी आप क्वेश्चन को कर लेंगे। देखिए आपको फॉर्मूला पता होगा तो ऐसे क्वेश्चन करने में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी। ए ऑप्शन आपसे कह रहा है चार सौ यूनिट, बी कह रहा है पच्चीस यूनिट, सी कह रहा है चार यूनिट और डी कह रहा है जीरो पॉइंट फोर यूनिट। देखिए ये क्वेश्चन है, इसके लिए मैं आपको दे रहा हूँ तीस सेकंड का टाइम, जल्दी से जल्दी आप क्वेश्चन को सॉल्व कर लीजिए, सॉल्व करिए और कमेंट करिए, उसके बाद मैं आपको इसका आंसर बता रहा हूँ।
Video को आप पॉज करके उसके बाद आंसर सॉल्व कर लीजिएगा क्वेश्चन, उसके बाद फिर आप आंसर देख लीजिएगा। इतना ज़्यादा आप कर सकते हैं, इतना कर सकते हैं आप। देखिए डी ऑप्शन कह रहा है 0.4 यूनिट, ये बिल्कुल सही आंसर है आपका। और यहाँ पर आप देख लीजिए formula, one unit of electric energy, ठीक है, एक किलो वाट, एक किलो वाट पर आवर, ये है आपका 100 किलो वाट है, 1000। ये देखिए आपका जो क्वेश्चन में दिया गया था 100 वाट का बल्ब था और 100 वाट के बल्ब में 1000 किलो वाट से भाग देंगे और 4 से इंटू करेंगे, 4 घंटे चला हुआ है तो 4 से आप करेंगे कितना, इंटू करेंगे, ठीक है, तो आपका कितना आ जाएगा, 0.4 यूनिट आ जाएगा आपका। देखिए यहाँ पर आपको करना क्या है, आपका 100 वाट का बल्ब है, ठीक है, और 1 किलो वाट में कितने वाट होते हैं, 1 किलो वाट होता है 1000 वाट के बराबर, ठीक है, 1000 वाट के बराबर होता है। अब आपका कितना चला कितना है, जितने घंटे चला होगा उससे आपको कर देना है इंटू, ठीक है, तो यहाँ पर दो जीरो से दो जीरो आपका हो गया कैंसिल, और नीचे बचा चार बटा दस हो गया आपका, चार बटे दस हो गया, तो ये आपका आंसर कितना आ जाएगा, 0.4 आपका एकदम आंसर हो जाएगा। बिल्कुल देखिए कितना आसान क्वेश्चन था, इसमें कुछ नहीं करना था आपको, बस आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए। आपका जितने वाट का बल्ब है उससे आप 1 किलो वाट से डिवाइड कर दीजिए और जितने घंटे आपका बल्ब यानी कि जो भी इंस्ट्रूमेंट है वो चला है उससे आपको कर देना है इंटू, आपका आ जाएगा आंसर सही। देखिए दोस्तों आज का वीडियो यहीं पर ख़त्म करते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिए और कमेंट करके बताइए कि आपको और कौन-कौन से टॉपिक पे वीडियो चाहिए, तो उसी अकॉर्डिंग हम आपको वीडियो प्रोवाइड कराते रहेंगे। Thank you guys for watching and listening my video, please do like and share.